यहाँ पर एक matrix ए दे रखा है जिसका साइज है एन बाई एन, यानी कि एक स्क्वायर matrix है, और इस matrix की जो rank है वो आपको एन गिवन है। आपको बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। तो हम जानते हैं कि अगर स्क्वायर matrix है तो इसमें एन पाइवट पोजीशन होगी, क्योंकि इसकी जो rank है वो एन है। एन पाइवट पोजीशन होगी रो में भी और कॉलम में भी, रो एंड कॉलम दोनों में होगी, क्योंकि दोनों ही क्या है, स्क्वायर matrix है। तो इसके transpose को अगर रो को हम कॉलम से इंटरचेंज कर देंगे तब भी इसका rank सेम रहेगा। ऑप्शन ए आपका करेक्ट होगा। यहाँ पर बी ऑप्शन में कहा है A has N linearly independent columns, क्योंकि हर एक कॉलम में पाइवट पाइवट एंट्री है तो इसलिए लीनियरली इंडिपेंडेंट होंगे। ऑप्शन बी भी आपका यहाँ पर ट्रू है। पाइवट होने की वजह से यहाँ पर इसका जो डिटर्मिनेंट है वो नॉन जीरो होगा, यानी कि नॉन सिंगुलर। ऑप्शन सी भी करेक्ट होगा। यहाँ पर जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है वो डी है, इसीलिए डी क्या हो जाएगा, आपकी की हो जाएगा।